दोस्तों नमस्कार। भारत और Pakistan का जिक्र हो और उसमें babar azam का, Rizwan का, भारत की ओर से rohit sharma का और virat kohli का जिक्र ना हो, चर्चा ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि कोई भी चर्चा भारत Pakistan की इनके इन चार खिलाड़ियों के बिना बिल्कुल अधूरी है। जी हाँ, टाइमिंग्स अगर आप देखें सभी खिलाड़ियों का, वो बहुत लाजवाब रहता है, गेंद को मिडिल करते हैं बहुत अच्छे तरीके से। babar azam पे बात करते हैं आज हम, सबसे पहले शुरुआत करते हैं, क्योंकि ऐसे खिलाड़ी जो अमूमन जो है कैसे फंसते हैं, कहाँ दिक्कत आती है उन्हें, ये हम चारों खिलाड़ियों का बारीकी से अध्ययन, एक आकलन करने की कोशिश करते हैं। babar azam की बात करें, इनके पास टाइमिंग बहुत अच्छे हैं और कई बार हमने देखा है कि लेकिन इनका बल्ला कई बार जल्दी चल जाता है, जैसा कि हमने लंका प्रीमियर लीग में इन्हें कई तकनीकी कमजोरियां इनकी देखी। नूर अहमद जो कि उनके मिस्ट्री स्पिनर या ये कहिए कि उनके लेफ्ट आर्म चाइना मैन हैं, उनके सामने स्वीप करते हुए चूके हैं। आ, उसके अलावा नसुम जो बांग्लादेश के प्लेयर हैं उनके सामने स्वीप उन्होंने किया था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में और वो आ, स्वीप करते हुए टॉप एज लगा था, इसलिए वो आउट हुए। हम कमियां सबकी बताएंगे, कोशिश करेंगे कि इन कमियों से ये निजात पाने की कोशिश करें। और एक दिक्कत और है कि जब ये फॉरवर्ड डिफेंसिव शॉट करने जाते हैं तो कई बार एंटिसिपेट नहीं कर पाते, गेंद टर्न करती है, गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेती है। ऐसे ही आपको याद होगा अफगानिस्तान के खिलाफ मुजीब की गेंद पर ये फुलर लेंथ पर ऐसे ही आउट हुए थे, डिफेंस करने गए थे। इसके अलावा एक और दिक्कत है उनके साथ कभी-कभी जो उनको फेस करनी पड़ रही है कि जब कोई गेंद आउटसाइड द ऑफ स्टंप होती है उसको कट करने जाते हैं तो वहां गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेती है, या कई बार वो गेंद जो है उससे उसमें ये चूक जाते हैं और क्योंकि तीसरे स्टंप की गेंद होती है कई बार तो ये उनको बोल्ड होने के चांसेस रहते हैं। चौथे स्टंप से गेंद के तीसरे स्टंप तक आने में कोई ज्यादा दिक्कत, ज्यादा समय नहीं लगता, लेकिन ये कट करने में चूकते हैं, जैसे कि हार्दिक पांड्या के सामने ये आउट हुए। तो ये कुछ थोड़ी बहुत दिक्कतें जरूर रही हैं इनके सामने कट करने आ, कर, करने के प्रयास में चूकते हुए। ये सिर्फ पांड्या की गेंद पर ही आउट नहीं हुए, अभी हाल ही की बात करें तो ये बोल्ड हुए थे हेनरी की एक गेंद पर, न्यूजीलैंड के जो हेनरी हैं उनकी गेंद पर ये आउट हुए थे। आ, आ, ये आ, Pakistan की ही बात है, Pakistan में जब न्यूजीलैंड की टीम आई थी मैं तब की बात कर रहा हूं। थोड़े से टाइमिंग गड़बड़ाने की दिक्कत है, अगर ये इससे निजात पा लें तो उनके जैसा नायाब हीरा तो खैर इस वक्त कहीं मिलेगा नहीं। virat kohli के बाद अगर सबसे ज्यादा चर्चा होती है तो या तो rohit sharma की होती है या babar azam की होती है। चलिए Rizwan की बात कर लेते हैं। mohammed rizwan Pakistan के एक ऐसे खिलाड़ी जो पीछे जब वर्ल्ड कप शुरू हुआ था, वर्ल्ड कप से पहले या ये कहिए कि एशिया कप के दौरान या एशिया कप से पहले Rizwan बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे थे। कई तरह की उंगलियां उन पर उठ रही थी कि उनको इनका बैटिंग ऑर्डर क्या होना चाहिए, बैटिंग ऑर्डर में यहां तब्दीली कीजिए, सऊद शकील को लाइए, इनको पीछे कीजिए, पता नहीं तमाम तरह की बातें उठती रही। लेकिन Rizwan ने अपने शानदार फॉर्म से सबका मुंह बंद कर दिया और इसका सबसे बड़ा उदाहरण यह है कि पांच पिछली पांच पारियों में से तीन में उनकी हाफ सेंचुरी है और एक में उनकी सेंचुरी है।
एक में सेंचुरी, तीन हाफ सेंचुरी और तीन बार नॉट आउट रहना उनका, तो ये यही दर्शाता है कि इस वक्त अपने करियर के बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं mohammed rizwan. और जिस तरह से एक उन्होंने बेहतरीन नॉक खेला है अभी पिछले पिछले दिनों श्रीलंका के खिलाफ और उसमें जो है विनिंग स्टेज पर अपनी टीम को ले गए थे और अपने दम पे जिताया उन्होंने नॉट आउट रहते हुए, वो अपने आप में काबिल तारीफ है। हर खिलाड़ी इस बात की कल्पना करता है कि उसमें ये सब खूबियां हों, वो रिजवान में खूबियां हैं, लेकिन पिछले कुछ समय से रन आउट होना इनके लिए बहुत बड़ी परेशानी का सबब बना है। तीन बार ये खिलाड़ी रन आउट हुआ है पिछले करीब एक साल भर में, आ, तो ये थोड़ा सा अखरता जरूर है, और वो भी नेपाल या अफगानिस्तान जैसी टीमों के खिलाफ। इनके साथ भी वही Babar वाली एक दिक्कत है कि डिफेंड करने जाते हैं, गेंद को रोकते हैं, तो जैसे हेनरी शिपले ने इनको आउट किया था उस पर वो फंसे, और ये कुछ थोड़ी बहुत दिक्कतें हैं, कुछ ज्यादा मेरे ख्याल से ऐसी परेशानी नहीं है उनके साथ, लेकिन थोड़ा फॉरवर्ड डिफेंसिव शॉट पर और एक रन आउट होने से जरा ध्यान रखें तो ये खिलाड़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस करने की कुव्वत रखता है। virat kohli की बात करते हैं। virat kohli जी हाँ, एक ऐसा खिलाड़ी जो कि बाएं हाथ का स्पिनर जो उनके सामने आता है तो थोड़े से हाथ पैर फूल जाते हैं, क्योंकि लेफ्ट आर्म स्पिनर्स ने इनको बहुत बार आउट किया है और शायद सबसे ज्यादा इन, इनको जो है पिछले साल डेढ़ साल में लेफ्ट आर्म स्पिनर ने ही आउट किया है। तो मोहम्मद नवाज है Pakistan के पास, उनसे थोड़ा सा इनको बच के रहना होगा। ऑफ के बाहर जो है छठे स्टंप की जो गेंद होती है या पांचवें स्टंप की गेंद होती है उसमें एज लगता है और उस पर ये आउट होते हैं, क्योंकि कवर ड्राइव के मास्टर हैं ये, और कवर ड्राइव में आ, जो है गेंद बाहरी किनारा लेती है, लेकिन ये बार बार उस बात को गलत साबित करने में लगे रहते हैं कि उनकी गलती कुछ नहीं है, वो अपनी तरफ से पूरा प्रयास हंड्रेड परसेंट करते हैं। और उसके अलावा शाहीन शाह अफरीदी जो बाएं हाथ के तेज गेंदबाज हैं, उनके सामने भी इनको बहुत ज्यादा सावधानी बरतने की जरूरत है। पल्लिकल का मैच याद कीजिए, एशिया कप का पिछले दिनों अफरीदी पर जल्दी, बहुत जल्दी खेल गए शाहीन शाह अफरीदी को, जिससे उनको अपना विकेट खोना पड़ा। तो अब rohit sharma की बात कर लेते हैं। rohit sharma हमारे हिटमैन, जिन्होंने पिछले मैच में अफगानिस्तान के खिलाफ सेंचुरी बनाकर कई कीर्तिमान अपने नाम कर लिए, और ये खिलाड़ी अंदर आती जो गेंद होती है, इनवर्ड मूवमेंट होती है शुरुआती ओवरों की, उससे परेशान, थोड़ी सी उनको परेशानी होती रही है, क्योंकि हमने देखा शाहीन शाह अफरीदी की जो दुबई में जो 2021 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेला गया था, उसमें भी ये कुछ उनकी अंदर आती हुई गेंद शुरुआती ओवरों में उसके शिकार हुए थे, अपना विकेट उनको गंवाना पड़ा। और इसके अलावा पल्लिकल में पिछले दिनों जो एशिया कप का मैच था, वहां भी एक इनसाइड एज लगते हुए गेंद जो है इनकी ये बोल्ड हो गए थे। अंदर आती हुई गेंदें शुरुआती ओवरों में खासकर बाएं हाथ के तेज गेंदबाजों की इनके लिए सबसे बड़ी परेशानी है। केएल राहुल के साथ भी ये थोड़ी बहुत दिक्कत है, लेकिन rohit sharma के साथ थोड़ी सी ज्यादा है। अगर एक बार उनकी आंखें जम जाएं तो फिर ये पीछे मुड़कर नहीं देखते, ना किसी की सुनते हैं। तो ये है एक लबो लोहाब babar azam, Rizwan, Virat kohli और rohit sharma, हालांकि चारों बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, लेकिन हमने एक कोशिश की है एक कुछ हालिया इनकी फॉर्म को देखते हुए कि किस तरह के से इनको फंसाया जा सकता है, किस तरह से आउट हो सकते हैं। अपनी राय हमें जरूर दें इस बारे में कि आप मेरी इन सब बातों से कितना इत्तेफाक रखते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।